हेलो गोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका शर्मा जी के रिव्यूज में दोस्तों Realme का था आज कैमरा इनोवेशन इवेंट कहीं और नहीं सिरफ और सिरफ इंडिया में और इनोंने दोस्तों अन्विल कर दिया है 64 मेगा पिक्सल कैमरा जो की सबसे पहले दोस्तों आपके लिए करेंगे इंडिया में लाउंच इनोंने ये चीज़ भी जो है कनफर्म कर दिये सारी चीज़े बताऊंगा आपको आज की इस वीडियो में उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी अच्छी लगें तो आपने कुछ नहीं करना बस वीडियो को यार लाइक कर देना और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को और इन्हों ने उन्वील कर दिया है 64 MP जी हाँ 64 MP अब यह 48 MP का जो है जमाना नहीं रहेगा इस हिसाब से तो यह लग रहा है 64 MP इन्हों ने उन्वील कर दिया है जैसे दोस्तों मैंने आपको कल बताए था कि Redmi भी लेकिया रहा है यहाँ पे दोस्तों आपको वैसी ही pixel binning type technology जो है देखने को मिलेगी, 16 megapixel sensor को pixel binning technique से 64 megapixel बना दिये जाएगा, ऐसा कुछ आपको यहाँ पे technology देखने को मिलेगी, इसके साथ दोस्तों आपको 64 megapixel वाले camera में काफी सारे function और feature देखने को मिलेगे, night scape mode आपको देखने को मिलेगा, chroma boost mode आपको देखने को मिलेगा, ऐसे काफी सारे आपको यहाँ पे features और mode देखने को मिलेगे, और यहाँ पे दोस्तों इन्होंने कुछ pictures भी post करी है, 64 megapixel camera वाली, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी जादा आपको यहाँ पे detailing मिलती है, कितनी बढ़िया यहाँ आपको यहाँ पे resolution देखने को मिलती है, साथ सी साथ कुछ night mode की photo भी इन्होंने यहाँ पे दिखाई हैं overall, तो यहाँ पे दोस्तों आपको यह मिलने वाला है, कब अब आपका question होगा, यह तो आपको बता दूँ कि यह भी इन्होंने confirm कर दिया है, सबसे बहले आपको दोस्तों बता दूँ कि ऐसे quad camera वाले तीन फोन यह लेके आएंगे, यानिकी एक होगा दूस्तों Realme 3 का upgrade, Realme 5, उसके बाद होगा दूस्तो Realme 3 Pro का upgrade, Realme 5 Pro, उसके बाद दूस्तो Realme X का upgrade, Realme X Pro, बट यहाँ पे दूस्तों एक चीज़ का ख्याल रखीगा, quad camera तो आपको तीनों फोन में मिलेगे, बट हो सकता है आपको Realme X Pro में ही 64 megapixel वाला जो camera है वो देखने को मिले, और यह दोस्तों यह भी इन्होंने confirm कर दिया, यहाँ पे मैं आपको tweet दिखा देता हूँ, इन्होंने यह चीज़ दोस्तों confirm कर दी है कि we will launch India's first 64 megapixel quad camera smartphone this year before दिवाली, यहाँ आपको दिवाली से पहले यानि कि आपको October जो mid तक आपको यह phone 64 megapixel, साथी साथ Quad camera वाला Realme का phone इन्होंने बताया कि सबसे पहले इंडिया में launch करेंगे 64 megapixel camera वाला phone, तो यहाँ पे एक थमसब तो बनता है Realme की इस camera innovation के लिए, साथी साथ दोस्तों इन्होंने ये भी बताया कि इनका ये जो camera होगा, ये best camera phone in this segment होगा, ये काफी अच्छी बात है, already यार मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि इसके चाहे 8000 वाला phone हो, 7000 वाला phone हो, 15000 वाला phone हो, कोई भी phone Realme का उठालो, आपको camera quality काफी अच्छी मिलेगी, काफी अच्छा focus करते है Realme अपने smart phones के camera के उपर, बाकी दोस्तों मुझे आप नीचे comment करके बताना कि आप क्या इसका wait करोगे, दिवाली तक आपको wait करना पड़ेगा, 64 megapixel और quad cameras, मतलब technology आप देखी, कहां कहां जा रही है यार, बिलकुल लाज जबाब, यहां पर बिलकुल दमाका कर दिया है Realme ने, और यहां पर टकर होने वाली है Realme और Redmi, क्योंकि Redmi भी आपको बताया था, 64 भी लेकि आ रहा है, और 378 megapixel camera वाला phone भी आपके लिए लेकि आ रहा है, तो बस दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही, उमीद है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर से यह लाइक शर्ण है, सब्सक्राइब कर देना, फ्रस्ट आम इस चैनल पहे हैं, तो सब्सक्राइब करने के साथ दोस्तो बेल आइकन भी दबादे हैं, तो भी आपको मेरे आने वाले सारी वीडियो की नोडिक्शन मिलेंगी, मैं मिलता है आप से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बबाए, टेक केर,